Hello Friends, Welcome to Crazy Jika Trick दोस्तो आज का वीडियो थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग होना वाला है क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे पनामा कैनाल या फिर पनामा नहर के वारे में यदि बच्चों बात करें पनामा कैनाल के वारे में पनामा देश है चोटा सा उसी के अंतरकत इस कैनाल को बनाया गया है यहाँ पर आप वल्ड मैप में भी इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर एक छोटा सा देश है पनामा और इसके अंतरकत ही इस कैनाल को यहाँ पर बनाया गया है आप इस बड़े मैप में भी यहाँ पर देख सकते हैं देखिए यहाँ पर आप देख रहा होंगे यह Atlantic Ocean है इसके लबह यहाँ पर Pacific Ocean है अंध्य महासागर है और प्रशांत महासागर है तो इनहीं दोनों महासागरों को यह कैनल आपस में connect करती है तो आखिर ऐसी क्या आवश्यक्ता आई कि इस कैनल को बनाना पड़ा तो देखिए पहले होता क्या था कि अमेरिका का जो यह पूरवी तट है अमेरिका का यह पूरवी तट है तो यहाँ से यदि अमेरिका की पश्चमी तट में जाना हो तो यह पूरा South America continent इस प्रकार से क्रॉस करना पड़ता था और यह दूरी लगवग किती थी 21,000 किलोमेटर होती थी जब पनामा कैनल प्रोजेक्ट को बनाया गया तो यह दूरी घट करके कितनी हो गई सिर्फ 8370 किलोमेटर रह गई तो पहले जहां लगवग दो हपते का समय लग जाता था पूरा यह चक्कर लगाने में वरतमान में कुछ ही घंटे में यह दूरी तै हो जाती है तो यह बात आपको आपको याद रखना है इसके लवा एक बात आपको और पता होगी कि जो यह उत्री अट्लैंटिक महसागर है या फिर नौर्थ अट्लैंटिक ओशन है यह है विश्व का सबसे व्यस्त मार्ग है सबसे विजी मार्ग है क्योंकि यहाँ पर दखें यह यह योरोप है इसके लावा यहाँ पर स्वैल्स कैनाल है तो यह भूमद्य सागलवारा रीजन भी काफी महत्पूर्ण हो जाता है तो यह जो पूरा रीजन है यह काफी महत्पूर्ण हो जाता है ट्रेड या फिर ब्यापार की दश्टी कौन से इस कहां से भी पनामा कैनल काफी महात्रपूर्ण प्रोजेक्ट हो जाता है पूरे विश्व के लिए तो इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे अब देखिए आखिर पनामा कैनल इतना खास प्रोजेक्ट क्यों है इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं देखिए पंदरवी सताबदी में ही इस को बनाने के बारे में सोफ लिया गया था, लेकिन इस प्रोजेक्ट में काफी सारी दिक्कते थी, वो दिक्कते कई थी वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, देहिए यहाँ पर पर बीच में आपको एक जील देख रही होगी, यह पूरी एक जील है, ब्लू करल से आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं, गाटून जील या फिर गाटून लेक है ना, तो लगबग 80 km लंबाई तो यह गाटून जील ही कवर कर लेती है ना, पानामा के जील में सिप को भेज दिया, तो यहाँ से लगबग 80 km लेकर जील ही सिप को रास्ता क्रॉस करा देती, उसके बाद थोड़ा सा और लगबग 1.5 km का रास्ता इसको कैनाल की थ्रू बनाना पड़ता और फिर यह अट्लैंटिक ओशन में चली जाती, लेकिन इंजीनेरों के सा जील में जील है, जैसे माले जी यह समुद्र तल है, यह फिर सी लेविल है और यह गाटुन जील का लेविल इससे लगबग 26 मीटर ऊपर था, ठीक है, मतलब शिप को आपको यहां से यहां ले जाना था, ठीक है, तो इंजीनेरों के सामने यह एक बहुत बड़ा टास्क था बहुत बड़ी समस्य थी, तो यही इसके लिए इसी समस्या को दूर करने के लिए, इंजीनेरों पर एक यहां पर प्रोजेक्ट बनाया और यहां पर इसको शिप को यहां पर गाटुन जील में पहुंचाने के लिए जो सिष्टम बनाया, उसको हम बोलते हैं, लौक काफ़ी ज्यादा खास बनाता है ठीक है अब यह लॉक सिष्टम क्या है इसी को हम यहाँ पर समझेंगे थोड़सा आप समझिए यहां सबसे पहले शिप आएगी केरेवीन सागर से तो उसको लॉक सिष्टम के थ्रू गाटोन लेक में उतारा जाएगा है ना फिर गाटोन ले वाला रूट है कितना important है देखिए कुछ प्रमुख यहां पर आपको रूट दिखाई दे रहा होंगे कुछ चोक पॉइंट है देखिए पूरे विश्यो का लगवग जो 90% ट्रेड होता है यह ना पूरे विश्यो का जो 90% ट्रेड होता है वो सी रूट के दोरा ही ट्रेड होता है ना मतलब 90% सी रूट से होता है और लगवग 10% ही एयर या फिर ट्रेन या फिर सड़क परिवहन के दोरा संचालित होता है तो काफी महत्रपूर्ण योगदान है पूरे सी रूट में तो इसमें कुछ रैड डॉट आपको दिखाई दे रहा होंगे जो कुछ का सी मतलब देखा जा तो सी रूट में महत्रपूर्ण भूमी का यह निभाते है ठीक है तो यह काफी महत्रपूर्ण आप देखेंगे रूट हो जाता है अब यह लॉक सिस्टम कैसे काम करता है इसको सोड़ा हम यहां पर एक बार देख लेते हैं देखिए यहां पर मैंने एक मैप रखा हुआ है इसको आप यहां पर देख सकते हैं सबसे पहले देखिए क्या होता है यहां पर पैसिफिक ओशन में यहां पर शिप है ठीक है पैसिफिक ओशन से यहां पर यह लॉक बनाएगा है ठीक है यह देखिए लॉक है तो सबसे पहले इसके वाटर लेवल को match किया जाता है यहां से gate खुलता है ship इस lock में आती है उसके बाद इन दोनों lock के water को level किया जाता है यह वाला gate open होगा इसके बाद जो ship है इस वाले lock में आ जाएगी फिर इन दोनों के water को level किया जाएगा यह वाला open होगा gate और फिर ship यहां पर enter कर जाएगी उसके बाद यह वाल लेवल इसका same हो जाता है तरवाजय member हो जाता है यहाँ पर फिर और अगले लोक में जाते है थिक्या इस प्रकार से और फिर यी open हो जाएगा फिर यहाँ पर बन्द हो जाएगा फिर यहाँ पर यह सीधे Atlantic Ocean याथ फिर Pacific Ocean में चली आएगी, ठीक है, तो यही जो इसका बच्चो lock system है, यह इसको खास बनाता है, अब यह lock system काम कैसे करता है, यहाँ पर देखिए, water reservoir बनाए हूँ गए, water tank, मतलब इनके side में water tank बनाए गए है, जिसके through, इसमें पानी छोड़ा जाता है इस प्रकार से, ठीक है, level करने के लिए इसको छोड़ा जाता है, पानी को, तो यह भी अभी हम आगे भी discuss करेंगे, एक बार इस map में आप और अच्छी से समझ लीजिए, देखिए, यहाँ पर देखिए, यह Atlantic Ocean है, ठीक है, तो यहाँ से ship इंटर करता है, है ना, अब यहाँ से इंटर कर गया, अब सम गाटुन जील में उतारा जाता है, फिर इस प्रकार से यह पूरा route होता है ship का, इस प्रकार से यह गाटुन जील है पूरी, गाटुन जील को यह पार करती है, और फिर यहाँ पर प्रशान्त महासागर के पास आ जाती है, अब यहाँ से भी उसको प्रशान्त महासागर के ल out clear हो जाएंगे देखिए यह Atlantic Ocean है है यहां से lock system के through strip को लगवग 26 मीटर उपर लाया गया Garton Lake में फिर Garton Lake से यहां पर देखिए यह Garton Lake से फिर strip यहां से सीध है यहां पर कोई दिक्वत उसको नहीं आती है लगवग 80 किलोमीटर लंबा सफर easily tie कर लेती है फिर जब वो Pacific Ocean के पास पहुंचती है तो यहां पर फिर उसको दो lock देखने को मिलते हैं इन दो lock के through वो Pacific Ocean में जाती है ठीक है तो इस प्रकार से यह पूरा Panama Canal का जो system है यह कारे करता है ठीक है देखिए यहां पर आपको यह lock दिख रहे हैं यह lock system है इसके लावा यहां पर water reservoir बने है जल संग्रान छेतर बने है जिनकी सहायता से है अंदर से यह connected है इन lock से इस प्रकार से है ना तो इन lock की जो इन lock में यह पानी आता है जब ship यहां पर इंटर करता है तो इनके water को level करने के लिए अंडर ग्राउंड इन ही water reservoir के थूँ इसमें पानी भेजा जाता है जिस से ship उपर उठता है वो level पर आ जाता है फिर आंगे आता है फिर इस प्रकार से उसको गाटों जील में छोड़ दिया जाता है ना देखिए यहां से ship आएगा इस प्रकार से एक-एक lock होते हुए यहां पर फिर गाटों जील से सीधे ट्रॉस कर जाता है तो इस प्रकार से बच्चो यह पूरा Panama Canal का जो system है यह कारे करता है ठीक है अब देखिए कितने विशाल यहां पर ship होते हैं लगबग maximum 1400 container यह जो आप container देख रहे है न यह ऐसे लगबग 1400 container वाला ship इस कैनाल से पास हो सकता है यह फिर गुजर सकता है ठीक है तो काफी बड़ा और important project था यह पूरे हमारी इतिहास का इसके लगब एक point और आपको याद रखना है जब ship कैनाल में इंटर करती है इन lock में इंटर कर करती है तो यहाँ पर जो जहाज का captain होता है captain होता है तो पूरे विश्व का एक मात्र ऐसा project है जहाँ पर जहाज का captain जहाज पर से अपना नियंतर खो देता है मतलब जो यह आपको इतना वड़ा ship दिख रहा है इसको control कौन करता है इसको control करता है जो panama authority के लोग होते है panama canal क जो अधिकारी होते हैं वही अधिकारी इस पूरे ship को control करते है ठीक है और यहाँ पर जो यह पूरा ship है इसको जो cross कराया जाता है तो यह यहाँ पर छोटे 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 आपको engine दिख रहे होंगे ना यह engine दिख रहे होंगे छोटे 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 तो wire की through इस ship को इस से बा अधिकारी होते हैं वही इसको पूरा क्रॉस कराते हैं इन म्यूल्स की साहिता से ये काफी हैवी और सक्तिसाली इंजन होते हैं ठीक है तो ये बात भी आपको याद रखनी है ठीक है तो इस प्रकार से कुछ द्रश्य है पनामा के नाल के ठीक है तो ये बात आपको याद रख लेकिन इस पूरे प्रोजक्ट को बनाने में उन्होंने सफल तर नहीं पाई थी, क्योंकि यहाँ पर कारे करना काफी मुश्किल था, यहाँ पर उनके बहुत सारे अधिकारियों और मजदूरों की मौत होना स्टार्ट हो गई थी, बहुत सी बीमार्यों के करना, तो फ्रांस क के लिए ये पूरा प्रोजेक्ट काफी महत्वपूर्ण था और उसने ही इसको आंगी चल करके complete किया इसके लावा बच्चो जो पनामा कैनाल है ये लगवग 160 कंट्री के 1700 पोर्ट ये फिर बंदरगाह को आपस में connect करती है इसके लावा इस कैनाल में लगवग 10,000 लोग कारी करते हैं और बच्चो पूरे साल में पनामा कैनाल से लगवग 270 बिलियन डॉलर का ब्यापार होता है पूरे विश्व में तो काफी महत्वपूर्ण और बड़ा प्रोजेक्ट है ये पूरे विश्व के लिए इसके लावा बच्चो जो पनामा देश है उसकी अर्थविवस्था के लिए भी पनामा कैनाल झाल झाल